मुंबई के सबसे ज्यादा संक्रमित जोन धारावी में अचानक से मजदूरों की भारी भीर दिखाई दी करीब 4-5,000 से ज्यादा मजदूर एकटा हो गए UP बिहार के लिए ट्रेन जाने की सूशना मिलते ही मजदूरों की भीर जमा हुई इन मजदूरों को जानकारी मिली थी कि लोकमान्या टर्मिनस और CST स्टेशन पर ट्रेने लगी हुई है इसके बाद ये मजदूर बेहिसाब सड़क पर आ गए वही जानकारी है कि वसई से UP के लिए 6 ट्रेने चल्ली वाली है जिसे सून कर मजदूर उमड पड़े ये तस्वीरे धारावी की है देखिए सब अपने हातों में समान लेकर सड़क पर आ गए है इतनी भीड में क्या सोशल डिस्टेंसिंग रहेगी लेकिन प्रशासन ने इन्हें एक साथ बुला लिया है तो इन मजदूरों पर भी सोशल डिस्टेंसिंग का आरोप नहीं लगाया जा सकता है इसी के साथ आपको बता दे कि महाराश्ट्रिक में कोरोना के बढ़ रहे मामलों को मुद्दे नजर रखते हुए कॉंग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहूल गांदी ने एक बड़ा बयान दिया है मंगलवार को प्रेस कॉंफरेंस के दौरान राहूल गांदी ने कहा कि हम महाराश्ट्र में सरकार को समर्थन कर रहे हैं लेकिन फैसला लेने की शमता नहीं है सुन्ये प्रेस कॉंफरेंस में राहूल गांदी ने क्या कहा है सबसे पहले अगर आप कोरोना को देखें जितनी जादा कनेक्टिट जगे है वहाँ जादा अग्रेसिव करोना होता है अगर आप दिल्ली देखें मुंबाई देखें पुना देखें इस में हाराश्चरा आप देखें कारोना है आप देखें कोच्छोरेश देखें करोना वांबडेसिति तेखें ऐसमय कई सब्सक्टिपरों मàय knowing जाधब एसमय कर देखें बच्छितिषगर वेल्सक्रन इसमय célsal主 mould is a difference between running a government and supporting a government. However, Maharashtra is struggling because of the nature of its connectivity. And Maharashtra is one of the most important assets, frankly, that India has. It is the center of business. So it requires full support from the government of India. I fully understand that Maharashtra is fighting a very difficult battle. And I appreciate that fact. And so are many other states. And it is important that full support of the government of India goes to the people of Maharashtra and the government of Maharashtra.